Hello everyone, hello everyone, good evening. So my name is Shubham Ruhela and today is 31st of January 2024 और आज हम मिल रहे हैं और आज की जो सेशन का टॉपिक है, कोई टॉपिक नहीं है, टॉपिक कोई है ही नहीं, आज सिर्फ हम चटपटी बातें करेंगे, ठीक है। आज आप अपने सारे क्वेश्चंस भी पूछ सकते हो at the end of this session, जब मैं सारी बातें बोल लूंगा। क्या क्या अचीवमेंट्स अभी तक हुई हैं हमारे हमारे इस ग्रुप में, वो भी हम सारी चीज़ डिस्कस करने वाले हैं। Along with that wins of January, अगर आप में से किसी को लगता है कि जनवरी मंथ उसके अकॉर्डिंग उसने बहुत अच्छा किया है, उसकी कुछ विंस रही हैं, आप किसी ने कुछ अपना आइस ब्रेक किया है, तो वो भी आप डेफिनेटली यहाँ पे बता सकते हैं, ठीक है। So before starting before starting हम मैं मैं सोचता हूँ ना कि एक ना गेम खेलते हैं, ठीक है। अच्छा, कितने लोग इंटरेस्टेड हैं गेम खेलने के लिए? छोटा सा गेम खेलते हैं, मजा आएगा। तो गेम उनके साथ ही खेल पाऊंगा जिनकी वीडियो ऑन रहेगी। वीडियो ऑफ वाले आप ऑलरेडी गेम से बाहर हैं। जिनकी वीडियो ऑन रहेगी सिर्फ वो ही इस गेम को खेल सकते हैं। और गेम बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। सो देखिए, मे बी इस सेशन को मैं अपने youtube channel पे भी डालूं, तो this is the best time market को दिखाने के लिए कि आप भी कोई हो, ठीक है। सो जितने लोग भी, मैं बिल्कुल प्रेशराइज बिल्कुल नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे पता है सर्दी का टाइम है, कहीं बारिश हो रही है, कहीं कुछ हो रही है, कहीं कुछ हो रही है। जो विजिबल होने के लिए तैयार हैं, वीडियो ऑन करने के लिए तैयार हैं, रेडी हैं गेम खेलने के लिए, तो आप सभी लोग वीडियो ऑन कर लीजिए, फिर अपन गेम खेलते हैं। एक बहुत अच्छा गेम है, मज़ा आएगा, ठीक है। रेडी हैं गेम खेलने के लिए? हैं, ठीक है, चलिए,
दो मिनट दो मिनट सर दो मिनट।
कोई बात नहीं सुभाष जी, आप डिनर करिए, कोई दिक्कत नहीं। जो नहीं कर सकता अभी कोई दिक्कत नहीं है। जितने भी इतने लोग हैं, अपन स्टार्ट करते हैं गेम को, ठीक है। तो गेम पहले सुन लीजिए, गेम है क्या। मैं अभी आपको शायद पाँच या छः महीने कुछ कुछ ना मटेरियल का नाम लिख रखा है। सो मैं बोलूँगा, जैसे मैंने कुछ बोला कि आईफोन, तो आप जहां भी बैठे हो, आप घर में बैठे हो, ऑफिस में बैठे हो, आपको फटाफट अपने आसपास एक आईफोन ढूंढना है, लाके दिखाना है। जिसने पहले दिखाया वो जीत गया, ठीक है। तो ऐसे पाँच से छः पॉइंट्स, पाँच से छः मटेरियल का मैंने ऑलरेडी नाम लिखा हुआ है। सो जल्दी सब रेडी हो जाइए, किसी को भागना ही पड़ सकता है, है ना। ऐसा भी हो सकता है उसकी टेबल पे पड़ा हुआ आइटम, ऐसा भी हो सकता है उसको आ, अपने वॉशरूम में जाना पड़े, किसी को किचन में जाना पड़े, किसी को टेरेस पे जाना पड़े। ऐसे ऐसे सामान मैंने लिख रखे हैं। तो जो जितनी जल्दी लेके आके अनम्यूट करके बता देगा and here is that here is that item, वो उस चीज़ का विनर होगा, ठीक है। तो ऐसे पाँच से छः हम करने वाले हैं। एक्साइटेड? एक्साइटेड हैं सभी लोग? एक बार हैंड रेज कर दीजिए वैसे ही एक्साइटेड हो तो। चलिए चलिए, एक्साइटेड है। चलिए, तो पहला पहला नाम लूँ मैं, जो भी सबसे पहले लेके आ जाएगा। अभी हैंड रेज मत करिए, ऐसे हैंड रेज नहीं, मैं ऐसे ही बोला था। तो आप अनम्यूट तो कर पा रहे हैं ना सभी लोग?
हम्म हम्म हम्म।
हाँ सर, कर पा रहे हैं, कर पा रहे हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक ठीक है, अभी सब म्यूट कर लीजिए।
Yes, yes.
जैसे ही मैं पहले आइटम का नाम लेता हूं, जैसे ही, तो आपको फटाफट उस आइटम को जिसके हाथ में सबसे पहले वो आइटम आ गया, वो एकदम अनम्यूट करके बोलेगा here is the here is the item. तो इस पहले पार्ट का विनर वो हो जाएगा, ठीक है। रेडी? सो पहले आइटम का नाम है जिससे हम रोटी बेलते हैं, बेलन। बेलन लेके आना आपको, जल्दी देखते हैं कौन लेके आता है सबसे पहले, जल्दी।
Sir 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 sir.
Okay, Shikha Pandey, Shikha Pandey जीत चुकी हैं।
ये रहा।
No sir.
पूजा शुक्ला भी लेके आ गई है, पूजा शुक्ला। ओके
ये रहा मेरे पास में।
आशु सर के पास तो लग रहा है टेबल पे ही रखा हुआ था।
आशु सर बना रहे थे ना अभी, उनकी ड्यूटी लगी हुई थी।
अब जिनको भी मिला है अपने आप मारो बेलन से।
सर मैं सर मैं सबसे पहले आई, बट मेरा तो कैमरा ही ऑफ हो गया।
देखिए आप लेके आ रहे हो वो ठीक है, लेकिन आपको प्रेजेंट भी तो करना पड़ेगा ना कि आपको एक बार अनम्यूट करके एकदम बताना पड़ेगा हाँ यार हेयर इज आइटम, तभी तो जीतोगे। आप हाथ में लेके बैठोगे, नाजिया आप लेके आई हैं भाई, क्या खत्म हो गया अब तो। चलिए
सर मेरा किचन दूर था।
कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, अभी सब लोग अनम्यूट कर लीजिए। तो पहले देखिए जो मुझे दिखेगा ना पहले मैं उसको विनर मानूंगा। तो मेरे हिसाब से पूजा शुक्ला और शिखा पांडे, ये दो सबसे पहले मेंबर्स थे जो सबसे पहले बेलन बेलन लेके आए थे। ठीक है, चलिए सेकंड के लिए रेडी हैं?
जी सर।
तो सेकंड है हमारा five rupee coin. Five rupee coin कौन लेके आएगा जल्दी? Five rupee coin.
Five rupees coin.
Sir मेरे पास है, मेरे पास है।
दिखाओ कहाँ है, कौन है, कौन कौन?
सर ये रहा, ये रहा सर, ये देखिए पांच रुपए का ये।
ये देखो।
<laughs>
सर मैंने भी लिया।
मेरे पास है।
सर ये दो दो एक है।
वाह, अब ये सारे पाँच पाँच रुपए जो भी दिखा रहे हैं ना, पेटीएम कर दो मुझे।
अरे ये बताओ किसने बताया पहले?
पहले मैं लेकर आई थी।
ये तो ये तो कंफ्यूजिंग हो गया यार, सबने सब एक जब अभी जिसके पास था नहीं था नहीं, सब लेके आए तो फिर एकदम ही ले आए सब।
नहीं, पहले गरिमा मैम ने बताया था सबसे पहले।
मेरे को ऐसा लग रहा है कि ऐसे में सभी बोल रहे थे, जो पहले लाएगा ना वो चैट ऑप्शन में लिखेगा कि मैं ये लेके आया हूँ।
नहीं, चैट ऑप्शन में तो कोई भी लिख सकता है ना, फिर दिखाना पड़ेगा ना।
सर ये रेज हैंड कर ले जो लाए पहले, तो ये ज्यादा सही रहेगा।
नहीं नहीं वही सही है, म्यूट करके आप अनम्यूट करके दिखाना है आपको। चलिए कोई बात नहीं, इसको ड्रॉ करते हैं इसके बाद और, और अच्छा है, बहुत अच्छा है।
नहीं, इसमें इसमें ना एक चीज कर सकते हैं, जैसे आपने कुछ बोला कि ये सामान लेकर आओ, उसके बाद आपको टेन तक काउंट करना है, उस टेन के बिटवीन में जिसने बोल दिया यस मेरे पास है।
हाँ, चलो ठीक है, ये भी ठीक है, गुड गुड गुड। चलिए तो थर्ड थर्ड आइटम करते हैं, थर्ड करते हैं, ठीक है, रेडी? थर्ड आइटम का नाम है एक लीटर वाली yellow bottle aloe vera gel. One two three four.
sir वो तो मैंने
Nazia, Nazia, Anshita, Pooja, Dharmpal.
Sir, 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 sir,
अरे यार।
I got this.
Sir मेरे पास
देखो इससे पता चलता है टीएलएफ में कितने लोग प्रोडक्ट्स यूज कर रहे हैं। देखा माइंड, यहाँ से पता चल गया है कितने लोग कर रहे हैं टीएलएफ में। चलिए बहुत अच्छी बात है भाई। यार मैं बता नहीं पाया यार कौन, सबने एक तभी दिखाया। चलो थोड़ा सा हार्ड लेके आते हैं, थोड़ा सा हार्ड, थोड़ा सा हार्ड है। हम्म, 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 हम्म।
फोर्थ है हमारा रेड कलर का पेन।
नहीं है सर।
सिमरन जीत गई भाई।
मेरे पास है।
बोलना है आपको, आपको बोलना है अनम्यूट करके, here is the pen.
मेरे पास
Here is the
पेन है लेकिन रेड नहीं है, बड़ा चलता है।
सर सर सर
हो गया सिमरन, सिमरन जीत चुकी है, सिमरन जीत चुकी है, सिमरन जीत चुकी है। चलिए चलिए, एक और, एक और, एक और, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। इसमें आपको शायद भागना पड़ सकता है, ठीक है, एक और करें। इसमें आपको लेके आना है जिस लाइटर से हम गैस जलाते हैं वो।
Sir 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 sir.
अरे पूजा शुक्ला जीत गई है, पूजा शुक्ला। आप किचन में बैठे हो क्या?
यस सर, सर मैं रोटी बना रही
अरे
सर मैं भी लेकर आई।
सर
पूजा शुक्ला जीत चुकी है, पूजा शुक्ला जीत चुकी है, पूजा शुक्ला जीत चुकी है। चलिए एक और आइटम कुछ बोल देते हैं। आपको लेके आना है कॉम्ब, कंघा जिससे हम कंघे करते हैं।
Yes sir.
कौन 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 कौन? धर्मपाल राणा जीत चुके हैं, सुनीता शेखावत भी जीत चुकी है।
ये लो, ये लो, ये लो।
मेरे पास।
क्या बात है। अरे मैं भूल कैसे गया यार, हमारी टीम में अधिकतर तो हाउसवाइफ ही हैं, तो उनके पास तो कंघे पास ही पड़े होंगे ना यार, मैं कैसे भूल गया ये चीज।
हम पहले लाया ना।
चलिए चलिए चलिए, बहुत बढ़िया, मजा आ रहा है नहीं? थोड़ा एक्साइटमेंट सा लग रहा है, कुछ कुछ अलग सा हो रहा है।
Yes sir.
चलिए एक दो और पूछे या फिर आ, आगे चलें सेशन में?
Yes sir, yes sir, yes.
चलिए तो अ, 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 आपको लेके आना है, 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 है।
साउंड कम
देखो किचन में एक तो होती है स्पून, एक होता है फॉक, कांटा, वो दिख, वो लेके आओ। पूजा शुक्ला तो किचन में ही है, वो तो
किचन में है, पूजा तो किचन
पूजा शुक्ला मैम किचन में ये किचन वाला सामान ना मंगा।
ये लो, ये रहा, ये रहा, ये रहा। ये रहा।
कौन कौन? हाँ आशु शर्मा जीत गए, आशु शर्मा जीत गए, आशु शर्मा जीत गए। चलिए last but not the least, last है लास्ट, आपको एक ब्लैक कलर का जूता दिखाना है, ब्लैक कलर का।
ब्लैक कलर का?
ब्लैक कलर का शू।
सर मेरा है, मेरा है।
शिखा पांडे, शिखा पांडे जीत चुकी है।
ये रहा जूता, ये रहा जूता।
सर मेरा।
सर ये।
अरे मेरा डिनर चला गया, डिनर
सही है,
जितना खाया था गया।
अच्छा चलो, अच्छा एक तो एक तो फंस जाएगा। लास्ट है, इसके बाद फिर अपन सेशन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। लास्ट है, आपको फॉरएवर का एक्टिव एच ए लेके आना है, एक्टिव एच ए।
एक्टिव
ये रहा।
सर मेरे पास, सर मेरे पास।
मेरे पास भी ये रहा।
ये रहा।
Yes sir.
मतलब इतने लोग फॉरएवर के प्रोडक्ट्स यूज कर रहे हैं, देख लो भाई।
ये है सर।
हम ये देख रहे हैं।
अरे सर ओपन भी है, मतलब मैं खुद यूज भी कर रही हूँ।
मेरा भी ओपन है, मेरा भी ओपन है, ये देखिए।
बहुत बढ़िया, बहुत
ये रहा सर।
सर आप कंफ्यूज हो जाओगे, विनर किसको बना है।
सब विनर ही हैं यार, आप लोग सभी विनर, आप खेल रहे हो आप विनर ही हो। जिन्होंने वीडियो ऑन कर रखी है सब विनर ही हैं।
क्या क्या उठा है।
चलो एक लास्ट पूछूंगा, इसके बाद सीरियसली हम सेशन को स्टार्ट करेंगे। एक लास्ट पूछूंगा, उसके लिए मुझे थोड़ा सोचना पड़ेगा, कुछ अच्छा सा आइटम पूछता हूँ जिससे आप लोगों को भी थोड़ा सा लगे, और ऐसा पूछूंगा जो हाउस वाइफ से रिलेटेड ना हो। यार आप लोग तो फटाफट ढूंढ लेते हो।
सर ब्लैक जूता तो हाउस वाइफ से रिलेटेड नहीं है,
लेकिन आपने फिर भी ढूंढ लिया।
वो है
तो
एक आइटम, हाँ लेकिन कुछ लोगों के पास नहीं मिलेगा वो। चलो लास्ट है, थोड़ा सा हार्ड है, कुछ लोगों के घर में नहीं मिल सकता, कुछ लोगों के घर में डेफिनेटली मिल जाएगा। रेडी सुनने के लिए? ये आखिरी है, इसके बाद फिर अपन स्टार्ट कर रहे हैं। एंड द आइटम इज मिट्टी का दीपक। कैसे उठ उठ के भागते हैं देखो सब, कैसे उठ उठ के भागते हैं।
सर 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 सर
कौन है, कौन कौन?
ये रहा, ये रहा।
पूजा शुक्ला, पूजा शुक्ला जीत चुकी हैं भाई। आप तो सारे वहीं खड़े हो गए बिल्कुल।
मेरा सर मिल गया।
सर सर ये तो सबके यहाँ मिलेगा अभी, बाईस जनवरी अभी निकली है।
हाँ सही बात है, सही बात, सबके वहाँ रखा होगा बालकनी में, है ना?
होगा।
हम्म चलिए चलिए, तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा आ, पूरा ये गेम खेल के, और ये गेम खेल के हम सब लोग एक्साइटेड भी हो गए हैं, और हमारा ध्यान सबका आ चुका है अब सेशन में। तो अब सेशन स्टार्ट करें।
मेरा तो पूरा दौड़ा दिए पूरा, जितना, जितना खाया था सब खत्म हो गया।
बहुत हो गए गेम,
सर मैंने प्रोडक्ट इकट्ठे किए थे।
अच्छा बहुत बढ़िया। चलिए चलिए, तो अनम्यूट कर लीजिए अभी सब लोग, वो म्यूट कर लीजिए। अब अपन सेशन को स्टार्ट कर रहे हैं। वॉइस इज नॉट क्लियर, तो यार देखो मेरी तरफ से तो आई थिंक सब कुछ ओके है। मेरी वॉइस नहीं आ रही क्या?
क्लियर है सर, ऑल
ऑल ओके है ना?
आ रही है।
ठीक है ठीक है, चलिए चलिए, तो सभी लोग म्यूट कर लीजिए और अभी हम स्टार्ट करते हैं फिर सेशन को, ठीक है। मैंने कोई भी पीपीटी बिल्कुल नहीं बनाई है, मैं सिर्फ आपसे नॉर्मली बात करने आया हूँ, क्योंकि आज है इकतीस जनवरी और कल से एक एक, एक घंटे बाद अप्रॉक्स या फिर डेढ़ घंटे बाद हमारा फर्स्ट फैब स्टार्ट होने वाला है, मतलब नेक्स्ट न्यू मंथ स्टार्ट होने वाला है। न्यू मंथ मतलब new goals, new achievements, new CCs, new business, new business partners. हम हमेशा ऐसे सोचते हैं, बट मैंने आज क्या सोचा, क्यों ना आज इकतीस जनवरी को ये देखा जाए कि पूरे जनवरी में हमने किया क्या है।
तो अगर आप सभी को याद हो तो एक जनवरी को मैंने सबसे डायरी बनवाई थी। फटाफट अपनी डायरी निकालिए सभी लोग, सभी लोग अपनी अपनी डायरी निकालिए। वैसे तो लेके बैठना चाहिए था, जितने लोग लेके बैठे हैं वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है। और मैंने आपको एक जनवरी को कुछ लिखवाया था कि आपके अभी सब्सक्राइबर्स कितने हैं, आपके Instagram पे कितने फॉलोअर्स हैं, आपके अभी कितने सीसीज हैं, कितने टीममेट्स हैं, सबको लिखवाया था। एक जनवरी वाला पेज खोल लीजिए सभी लोग, सबको लिखवाया था मैंने। आज हम इकतीस जनवरी को बैठे हैं। मैंने वादा किया था आपको एक जनवरी को कि इकतीस जनवरी को बैठे होंगे, हम क्रॉस चेक कर रहे होंगे हमारा बिजनेस कैसा रहा। तो आप सभी के सामने आपका बिजनेस है, कितने यूट्यूब पे सब्सक्राइबर्स थे, कितनी आपने वीडियोस अपलोड करी थी, अब कितनी वीडियोस अपलोड हैं, तब Instagram पे कितने फॉलोअर्स थे, अब कितने हैं, तब कितने बिजनेस पार्टनर्स थे, अब कितने हैं, तब कितने सीसीज का बिजनेस आपने किया था, अब आपने कितने सीसीज का बिजनेस किया है। आप देख पा रहे हैं सभी लोग। अब उस डाटा को देख के कोई ऐसा बंदा है जिसको खुशी हुई है कुछ कि हाँ यार मैंने कुछ ग्रोथ करी है, कोई कोई, कोई एक परसेंट बताना चाहेगा अगर उसको अच्छा फील हो रहा है वो चीज़ देख के कि यार एक जनवरी को ये था, इकतीस जनवरी को ये।
Yes sir. Yes sir, yes sir, मैं बहुत हैप्पी हूँ।
बताइए बताइए क्या क्या आपने लिखा था और अब क्या कहाँ तक पहुँच गए हैं आप?
अ, मेरा वॉच टाइम कंप्लीट हो गया सर।
वॉच टाइम कंप्लीट हो गया है, बहुत बढ़िया।
हाँ।
और और कुछ जो आपने पहले लिखा था और अब कुछ बताना चाहेंगे?
मेरे डेढ़ सौ अब ढाई सौ हो गए हैं।
हैंड रेज करना, हैंड रेज, हैंड रेज करके ही होगा, जो लोग हैंड रेज करेंगे उनका ही होगा। जी जी प्रिया केसरी बताइए।
Yes sir, good evening.
Good evening.
Sir मेरा मतलब यूट्यूब के सब्सक्राइबर फर्स्ट जनवरी को 186 थे, लेकिन आज 396 है।
वाओ, 396, बहुत बढ़िया।
और यस सर, और
तो रुक जाओ एक मिनट, देखते हैं, एक सेकंड, अभी हम कैलकुलेटर निकालते हैं, एक बार देखते हैं ना। देखो यही तो, यही तो असली मोटिवेशन है। अभी है 396,
यस सर,
396 माइनस पहले कितने थे?
186 फर्स्ट जनवरी को।
186। तो एक महीने में 210 सब्सक्राइबर्स बढ़े हैं आपके, 210 तो सब्सक्राइबर्स बढ़े हैं, व्यूज पता नहीं कितने आए होंगे। तो ये भी हमारे लिए एक विन ही है।
यस सर, व्यूज सर व्यूज मेरे अ, मतलब हर वीडियो पे मतलब मैक्सिमम चार पांच वीडियो ऐसे गए हैं जो वन वन के प्लस व्यूज गए हैं, और एक वीडियो पे तो टू पॉइंट फाइव के मतलब व्यूज गए हुए हैं।
बहुत अच्छी बात है, बोलिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
और इम्प्रेशन उसका सीटीआर भी जो है वो किसी का ट्वेल्व परसेंट है, किसी का थर्टीन परसेंट है, किसी का मतलब फाइव सिक्स परसेंट भी है, लेकिन दो तीन वीडियो जिसके व्यूज ज्यादा गए हैं मैक्सिमम उसके ट्वेल्व परसेंट अबव भी है।
हम्म। हम्म, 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 बहुत बढ़िया।
और अम, और मेरा विंस है, मैंने अ, दो लोगों को ज्वाइन भी कराया है। और मेरा ऑटोमेशन, मतलब मैंने जो आईडी बनाई थी, मतलब कि यूट्यूब पे मैंने वीडियो बनाई थी कि आप इसको देख के खुद से आईडी बनाएं, तो ऐसा ऑटोमेशन भी मेरा वर्क करने लगा है कि लोग खुद से मेरे वीडियो देख के आईडी बना रहे हैं।
हम्म।
आज मैं मॉर्निंग में उठी तो देखा मुझे जीमेल आया है कि हेलो योर डाउनलाइनर। तो मैंने कहा अरे मैंने तो किसी की आईडी बनवाई नहीं, किसी से बात ही नहीं हुई आईडी बनाने के लिए।
हम्म।
और मुझे पर डे चार पांच लीड्स भी आ रहे हैं।
हम्म।
आज भी मैंने दो आईडी बनवाई है, एक तो खुद से बनाई, एक फेसबुक पे मैंने एक पर्सन को बनाई है, जो उन्होंने बोला है कि कल टू सीसी से वो स्टार्ट करने वाले, तो मेरे फाइनली ती, मतलब तीन डाउनलाइनर हो जाएंगे अ, कल से।
हम्म। हम्म।
अभी तक दो हैं आज। यस सर।
कैसा फील हो रहा है एक जनवरी वाली प्रिया केसरी को अब इकतीस इकतीस जनवरी वाली प्रिया केसरी से अगर वो कंपेयर कर रही है तो?
और मेरे भी सर बहुत ज्यादा अच्छा, बहुत ज्यादा अच्छा, मतलब मेरा कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा हो गया है, मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है और मुझे पूरा यकीन है कि मैं कर लूंगी। मेरा ट्वेंटी फोर सीसी का जून तक आपने टाइम दिया था, मैंने उसको अप्रैल तक ही टारगेट रखा है। मुझे अप्रैल तक ही ट्वेंटी फोर सीसी करना है।
बहुत शानदार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
सर thank
और इसीलिए ही मैं हमेशा लिखवाता हूँ एक जनवरी को लिख लो अपने सभी लोग कि अभी आप कहाँ हो, तो फिर माइनस करना इकतीस जनवरी से, तो मजा आएगा। मतलब फर्स्ट डेट और लास्ट डेट को हमेशा कंपेयर करते रहना चाहिए, क्योंकि हमारे पास एक ऐसा, अ, इसको कहते हैं प्रोग्रेस इंडिकेटर, बोलता हूँ मैं इसको अपने शब्दों में, कि ये हमारी प्रोग्रेस को इंडिकेट करता है कि क्या एक्चुअल हम प्रोग्रेस कर भी हैं कि नहीं। क्योंकि यूट्यूब पे एक सब्सक्राइबर बढ़ना भी हमारे लिए विन है, लोगों से बात करना भी हमारे लिए विन है, एक एलोवेरा का प्रोडक्ट बिकना भी हमारे लिए विन है, एक वीडियो बनाना भी हमारे लिए विन है, सब चीज विन है हमारे लिए। ठीक है, इस फेज से चलेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। चलिए, बहुत अच्छी बात है जी। अ, सुनीता शेखावत बताइए।
Hello, good evening sir.
हाँ जी, गुड इवनिंग।
सर, जब मैंने स्टार्ट किया था तो मेरे ओनली दस सब्सक्राइबर थी, अब मेरे फिफ्टी है सब्सक्राइबर।
ओके, बहुत बढ़िया।
और मैंने बहुत सारे प्रोडक्ट्स भी सेल किए हैं और जो पर्सन आए थे वो खुद की आईडी बनाकर ही प्रोडक्ट्स ले रहे हैं और कुछ लोग घर आकर के भी प्रोडक्ट्स लेके जा रहे हैं।
ओके, बहुत बढ़िया। क्या बात कर रहे हो, घर आके प्रोडक्ट्स ले रहे हैं?
हाँ सर।
कहाँ है आपका घर?
जयपुर में सर।
तो जयपुर में लोग आपके घर पे आ रहे हैं, प्रोडक्ट ले रहे हैं, उनको कैसे पता कि आप आपके आप फॉरएवर डिस्ट्रीब्यूटर हैं?
सर वो गूगल से मुझे कॉल करते हैं और कॉल करने के बाद मैं उनको अपना लोकेशन शेयर करती हूँ, वो घर आके प्रोडक्ट्स लेके जाते हैं।
और फाइव परसेंट डिस्काउंट पे?
हाँ सर, मैं एमआरपी पे देती हूँ सर, डिस्काउंट नहीं देती।
एमआरपी पे देते हो? बहुत शानदार, बहुत बढ़िया।
हाँ जी सर।
तो मतलब आपने आई थिंक जनवरी में ही ज्वाइन किया है?
नहीं सर, दिसंबर में ज्वाइन किया था मैंने, दस दिसंबर को।
ओके ओके, तो अभी अप्रोक्स एक एक डेढ़ महीना ही हुआ है आपको। तो कैसा लग रहा है टीएलएफ का सिस्टम?
हाँ सर, काफी अच्छा है और मुझे काफी अच्छा भी लग रहा है। जो वीडियोस वगैरह हैं वो भी मुझे बनाने आए हैं, स्टार्टिंग में मुझे नहीं आया था, अब काफी अच्छा लग रहा है।
हम्म। हम्म। चलिए, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है जी। सीमा पाल बताइए।
Good evening sir. Sir
हाँ जी, गुड इवनिंग।
सर मेरे अ, सर एक, पिछले महीने मतलब जनवरी को मेरे एक सौ सड़सठ थे, मतलब वन सिक्सटी सेवन।
हम्म हम्म।
और सर अभी मेरे ढाई सौ सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं सर।
क्या बात है, मतलब हंड्रेड के आसपास।
और सर सर तीस हजार व्यूज हो चुके हैं मेरे।
तीस हजार व्यूज एक महीने में?
हाँ जी सर। सर हाँ जी। नहीं मतलब सर सारे टोटल मिला के सर, सारे मिला के।
क्या बात कर रहे हो। अच्छा, टोटल मिला के, ओके, बहुत बढ़िया।
हाँ जी सर। और सर मैंने कल एक ज्वाइनिंग भी कराई है मतलब नई नई पर्सन को, और दो लोगों को सर प्रोडक्ट दिलवाए हैं सर, थर्टी परसेंट के डिस्काउंट पे ही दिलवाए हैं सर।
ओके, बहुत बढ़िया।
और एक मैंने कल ज्वाइनिंग कराई है सर।
बहुत बढ़िया, शानदार।
और बाकी टीएलएफ में जब से आई हूँ कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिल ही रहा है, मतलब यूट्यूब के लिए मतलब काफी अच्छा सीखने के लिए मिला सर।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है।
Thank you sir.
चलिए जी रोजी, क्या वीडियो बनाते हो यार आप शॉर्ट्स, मैं तो सच में आपके शॉर्ट्स का दीवाना हो गया। द काइंड ऑफ एक्सप्रेशंस आप देते हो ना, सुपर्ब है, बता रहा हूँ मैं। कोई सच में अ, जैसे फिल्मों की हीरोइन होती है ना, उतने वो भी इतने अच्छे एक्सप्रेशन नहीं दे पाती, इतने अच्छे एक्सप्रेशन आप देते हो। How to buy, what to buy, फिर आप लगा के उनको दिखा रहे हो। मुझे लगता है कि आप फॉरएवर के बहुत जल्दी स्किन केयर एक्सपर्ट बनने वाले हो, मुझे ऐसा लग रहा है। बताइए।
Thank you thank you thank you sir. Sir start जनवरी में फिफ्टी टू थे सब्सक्राइबर, अभी टू है।
हम्म।
और एक कॉल मेरे पास ऐसी आई थी, अननोन पर्सन तो नहीं था, नोन ही था, बट कोई मुझे पंद्रह सोलह साल पुराना फ्रेंड फ्रेंड के ब्रदर मिले, तो उन्होंने बात शुरू करी कि कोई जानने वाला बंदा मिला है। फिर उसने बात करते करते पता किया कि बिजनेस क्या कर रही हूँ, तो उन्होंने बोला मुझे चाहिए। तो उन्होंने ट्वेंटी एट थाउजेंड का एक ही बार में फाइव परसेंट पे ले लिया। मुझे पता नहीं था, बोले अच्छा इतना सस्ता है, मैं तो पचास हजार लेके आया।
अच्छा, तो मतलब बंदा आपके घर पे आया ऐसा बोल रहे हैं?
हाँ, वो पैसे दे के गए, पहले पहले पैसे दिए उन्होंने, फिर मैंने ऑर्डर किया था सामान।
तो मतलब जनवरी में बिना किसी को कन्विंस किए, बिना किसी को कॉल किए, आपने ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज के प्रोडक्ट्स, वो भी फाइव परसेंट डिस्काउंट पे किसी को दिए हैं। दैट मीन्स सीधा मोटा मोटा मार्जिन पच्चीस से तीस परसेंट का मार्जिन आपको रहा है।
हाँ, साढ़े छः हजार।
साढ़े छह हजार का प्रॉफिट हुआ है आपको। कहाँ मिलेगा ऐसा बिजनेस?
अदरवाइज मैं मेरे कांटेक्ट में नहीं थे वो।
हम्म, चलिए, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छी विना आपकी है।
तो ये मुझे चाहिए।
और जिस टाइप के शॉर्ट्स आप बना रहे हो, कीप डूइंग। मैं कह रहा हूँ सौ शॉर्ट्स बना दीजिए ऐसे फॉरएवर के प्रोडक्ट्स यूज करते हुए, इतनी सारी लीड्स और कस्टमर्स आपके पास आने वाले हैं ना, क्योंकि we are in a very genuine company जिसके प्रोडक्ट्स एक्चुअल लोग मांगते हैं, लोग भागते नहीं हैं इन प्रोडक्ट्स से, लोग मांगते हैं इन प्रोडक्ट्स को। ठीक है, तो बहुत अच्छा आप कंटेंट बना रहे हैं, ऐसे ही करते रहिए। जी हर्षा बताइए।
I am audible?
जी जी बोलिए।
हाँ, गुड इवनिंग सर।
जी।
सर मेरा तो विन यही है कि फर्स्ट जैन से मैंने स्टार्ट किया था यूट्यूब, तो हंड्रेड सब्सक्राइबर जैसे हुए हैं, गोल सेट करके लेके चली थी कि हंड्रेड तो भी करूँ सेंचुरी जैसे मेरे इसमें था लिख के डायरी में, तो आ, वो हो गया मेरा हंड्रेड अभी अबव है, one hundred and thirteen fourteen something है।
हम्म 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 हम्म।
और यूट्यूब में जो एलोवेरा जेल मैंने ज़्यादा वीडियोस तो नहीं अपलोड किया है अभी तक, क्योंकि थोड़ा एडिटिंग में होता है, मुझे में टाइम लगता है, तो ट्वेल्व या थर्टीन समथिंग कुछ हुए हैं। तो एलोवेरा जेल का जैसे मैंने डाला था तो खुद की टेस्टिमनी मैंने डाली थी, एलर्जी जो हुआ था मुझे, तो वो एलोवेरा जेल के भी कितने सारे यूट्यूब पे है फेमस, अच्छे ही है, बट वहां से मुझे कस्टमर आया था वाइजैग से, कि उन्होंने मेरा वो वीडियो देखा था और वहां से उन्होंने एलोवेरा जेल के लिए मीन्स ऑर्डर किया था। ये एक विन है मेरे लिए।
तो क्वेरी करी थी या फिर ऑर्डर प्लेस हो चुका है?
और नहीं नहीं, उन्होंने डायरेक्ट कांटेक्ट किया था मुझे।
नहीं, ऑर्डर प्लेस हो चुका है कि नहीं?
हो चुका।
अच्छा, ऑर्डर प्लेस हो गया है, बहुत बढ़िया।
हम्म हम्म ऑर्डर प्लेस हो चुका है। और मैंने जब दिसंबर में फोर्थ दिसंबर जैसे टू सी सी करके डायरेक्टली स्टार्ट किया था ना, तो उसके टेन डेज के बाद ही हनी बी भी मैंने प्लेस किया था ऑर्डर।
हम्म। बहुत बढ़िया।
हाँ, वहाँ पे मैं से जस्ट मैंने यूट्यूब स्टार्ट भी नहीं किया था, बट हनी बी के लिए मुझे ऑर्डर आया था तो वो भी प्लेस किया था।
हम्म।
और आज इवनिंग को भी एक कॉल आया है, तो डिओडोरेंट है ना, तो वो भी मैंने अभी तक कुछ वीडियो बनाई नहीं है, बट उसका भी ऑर्डर आया है, तो कल उसका प्लेस हो जाएगा।
हम्म। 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 बहुत बढ़िया, शानदार।
<laughs> तो प्रोडक्ट्स वो देख के भी ऑर्डर कर रहे हैं।
चलिए।
ये एक चीज है मेरे लिए कि मीन्स विन है कि हाँ, कुछ छोटी छोटी चीजें से ही मैं मानती हूँ कि फिफ्टी भी सब्सक्राइबर रहते या फिर सिक्सटी भी रहते ना, तो भी मेरे लिए विन है, एक भी बढ़ता है तो उसमें यूट्यूब के इसमें।
हम्म, बहुत अच्छी बात है। चलिए, जब आप आए थे, जब आपने आपने एक बात बोली थी, sir I am I am in depression, मुझे डिप्रेशन होता है सर, तो क्या अभी आप डिप्रेशन में हैं TLF Creators के साथ काम करके?
हम्म। बिल्कुल नहीं सर।
मजा आ रहा है ना?
इसलिए आज, हाँ, इसलिए आज आपने बोला था ना गेम के लिए, क्योंकि मैंने आपको बोला भी था कि आपने फर्स्ट वो जो एक गेम खेले थे आपने, तो मैंने मेरी टीम के साथ भी प्ले किया था वो मीटिंग करके, तो आज मैं एक्साइटेड थी कि आज कौन सा गेम है करके।
हम्म। हम्म, चलिए बहुत बढ़िया। अभी एक गेम, अभी एक चीज और करूंगा मैं, और इंटरेस्टिंग करते हैं।
हम्म।
चलिए फटाफट लास्ट रवि को देखते हैं, फिर उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं। रवि बताइए।
हाँ जी सर, अ, मैं तो ज़्यादा वीडियो नहीं बना पाया, तबीयत खराब था, लेकिन फिर भी मेरा youtube channel काम कर रहा है।
हम्म। हम्म।
और सेवेंटी एट सब्सक्राइबर था मेरा शुरू में फर्स्ट जनवरी को, अभी वन हंड्रेड फाइव हो गया है।
हम्म।
और अच्छे अच्छे लीड्स आ रहे हैं सर, मतलब लीड्स अच्छे आ रहे हैं, वन टू वन सेशन भी कर रहे हैं, दो वन टू वन सेशन भी किए हैं, और वो भी तैयार है पर्सन, मतलब टू सी सी करने के लिए, डायरेक्ट टू सी सी से स्टार्ट करने के लिए।
बहुत बढ़िया। बहुत अच्छे। चलिए बहुत अच्छी बात। हम्म।
और जो क्लाइंटली का लिंक है ऑलरेडी दो तीन पर्सन ने बुक किया हुआ है, फिर उसके साथ भी वन टू वन सेशन करने वाले हैं।
हम्म। हम्म।
तो काम करने में भले काम हो रहा है या नहीं हो रहा, कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो रहा है, काम करने में मजा आ रहा है।
हम्म। हम्म। मजा आ रहा है ना, मजा आता रहना चाहिए बस। मजा आ रहा है तो सब कुछ आ रहा है, ध्यान रखना।
ठीक है सर।
ठीक है, चलिए चलिए एक एहसान और हैं, फिर उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं। एहसान बताइए जल्दी से।
Good evening sir.
हाँ जी, गुड इवनिंग।
पाँच सौ व्यूज हो चुके हैं मेरे अभी पंद्रह दिन हुआ मैं ज्वाइन हुए थे।
हम्म, बहुत अच्छी बात है।
और
हम्म।
और फोर एवोकेडो
हम्म।
फेस क्रीम, दो एलोवेरा बिक चुके हैं।
ओके, बहुत बढ़िया, रिटेलिंग भी हो रही है आपकी।
अभी अभी अभी
हम्म। हम्म हम्म हम्म। चलिए, बहुत अच्छी बात है।
ये।
जी प्रियंका मीना बताइए। अनम्यूट करिए, अनम्यूट, आप म्यूट हैं अभी। अनम्यूट कीजिए प्रियंका।
अ, कर दिया sir.
Yes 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 yes.
अ, सर मैंने इस साल इस महीने कंटेंट क्रिएशन पे काफी वो किया कि मैंने इस साल थोड़ा रेगुलरिटी मेंटेन करी, थोड़ी कंसिस्टेंसी पे फोकस किया अपने।
हम्म।
एंड अपने एटलीस्ट मैंने थर्टी वीडियोस के लिए किया था, बट एटलीस्ट मैंने फिफ्टीन वीडियोस के लिए फोकस किया कि उतना मैंने किया।
हम्म। हम्म।
एंड काफी रेगुलरिटी पे मैंने फोकस किया और मेरे को चार लीड्स भी आए थे।
हम्म।
एंड उसमें से दो मुझे सीरियस नहीं लगे उतने, एंड दो के साथ मेरी अभी बात चल रही है।
ओके। हम्म।
पर सर मेरा ना एक्चुअली डाउट था जो मुझे पूछना था।
हम्म।
अ, मेरे को एक्चुअली मतलब मैं उनसे कर
डाउट बाद में, अभी डाउट बाद में, अभी सिर्फ विंस। डाउट बाद में, अभी सिर्फ विंस।
हाँ ओके, क्योंकि बस यही था।
क्यूएनए पे करेंगे, अभी क्यूएनए भी करेंगे बाद में, फिर आप पूछना, ठीक है।
ओके।
चलिए।
हाँ बस ये था, मुझे थोड़ा डाउट हो गया था, मैंने आज ही बात की थी और मुझे वो थोड़ा।
चलिए, तो आ, पहले आपने विन सुन ली सभी लोगों के लिए। मैं चाहता हूँ फटाफट एक फरवरी वाला, क्योंकि कल मैं सेशन नहीं दे पाऊंगा, फटाफट डायरी निकालिए सभी लोग। एक फरवरी पे अपने गोल्स लिख दीजिए, जैसे हमने एक जनवरी को लिखे थे। कितने अभी यूट्यूब सब्सक्राइबर्स हैं, कितने इंस्टाग्राम फॉलोअर्स हैं, इस महीने कितने सीसी का बिजनेस करना है, फ्रंट में कितनी रिटेलिंग करनी है, कितने जो आपकी टीम बनी हुई है उससे सीसीज निकालने हैं, सब कुछ लिख दो एक फरवरी पे पहले ही, लिख दो पहले ही। फिर अट्ठाईस या फिर उनतीस ये तो लीप ईयर इस बार, ट्वेंटी नाइन्थ फैब को बैठेंगे वापस, अब वापस अपने आप को क्रॉस चेक करेंगे, क्योंकि क्रॉस चेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं खुद अपने आप को क्रॉस चेक करता हूँ, तो मैं चाहता हूँ आप लोग भी क्रॉस चेक करिए। एक फरवरी को लिखिए कितने अभी यूट्यूब सब्सक्राइबर्स हैं आपके, कितना वॉच टाइम है आपका, कितनी लीड्स अभी हैं, कितने सीसीज आपको चाहिए, फ्रंट में कितनी रिटेलिंग चाहिए, जो कुछ भी आप चाहते हो खुद से लिख दीजिए वहाँ पे। ठीक है, डन हो जाए तो बता देना मुझे।
डन डन हो जाए तो बता देना मुझे। ओके, लिख लिया सबने? डन। चलिए, तो अभी आप सभी लोगों को पता होगा जैसे कि कल एक फेब से स्टार्ट है और हमें ना फॉरएवर भी एक कॉन्टेस्ट रखता है हमारे साथ कि अगर स्टार्टिंग के सात दिन के अंदर आप अपना फोर सीसी एक्टिव क्वालिफिकेशन जो होता है वो कर लेते हैं तो देखिए आप सुपरवाइजर बनेंगे, असिस्टेंट मैनेजर बनेंगे, सिर्फ कैटलॉग में सिर्फ नेम आएगा। बट अगर आप सात दिन के अंदर अंदर चार सीसी अपनी कंप्लीट कर लेते हो एक्टिव क्वालिफिकेशन, तो आपको पता है जो हमारी कंपनी है वो वहाँ पे फोटो आने का हमें एक मौका मिलता है, सबको पता है ना। और पिछले तीन चार पाँच, फिर पिछले पांच बार से मैं इस चीज़ को क्वालिफाई कर रहा हूँ। मैं दिखा देना दिखा देना चाहता हूँ पहले होता क्या है ये। जैसे हम रिकॉग्निशन में जाते हैं यहाँ पे और यहाँ पे हम ये खोलते हैं तो आपको पता है हर महीने की हमारे पास न्यूज़ लेटर आता है। ये जनवरी का न्यूज़ लेटर है और यहाँ पे देखिए जनवरी के न्यूज़ लेटर में अगर आप आएंगे आगे तो ये देखिए फोर इंटू सेवन, मतलब हर महीने की सात दिन सात पहले हफ्ते के अंदर अंदर अगर आप चार चीज़ें अपनी क्वालिफाई कर लेते हैं तो you will, आपका फोटो आएगा यहाँ पे। आप देख सकते हो मेरा फोटो अगर यहाँ पे दिख रहा हो आपको तो ये रहा। तो मैं पिछले पांच बार से इसको कंटिन्यूस मतलब फॉलो कर रहा हूँ और मैं इसको यहाँ पे मेरा फोटो आ रहा है, आप चेक कर सकते हैं वापस भी नवंबर अक्टूबर सबकी आपको मेरा फोटो दिख जाएगा यहाँ पे कहीं ना कहीं, ठीक है। तो मैं भी चाहता हूँ आप भी एक बार इस चीज़ को ट्राई करिए। देखिए फोर्स हमने आज तक कभी किसी को नहीं किया तो मैं अब भी फोर्स नहीं करूंगा आपको, बट ये आपकी खुद के मन से होना चाहिए, क्योंकि चाहे आप एएस लेवल पे हो, चाहे आप नोवस कस्टमर लेवल पे हो, चाहे आप मैनेजर लेवल पे बैठे हो यहाँ पे, चाहे सुपरवाइजर लेवल, ये सबके लिए एलिजिबल है। स्टार्टिंग के फरवरी सात तारीख तक अगर आप चार से एक्टिव क्वालिफिकेशन कर लेते हो, अपनी फोटो लाने की सोचो वहां पे। जो भी एक तारीख को लिखा है ना आप सभी लोगों ने, लिखिए वहां पे कि यार मुझे मुझे इस बार फोटो चाहिए वहां पे, आए ना आए डजेंट मैटर, लिखें तो। तो मैं चाहता हूं आप सभी लोग लिखिए वहां पे कि सात दिन के अंदर मेरे को चार सीसी अपनी कंप्लीट करके अगले मंथ की मैगजीन में मेरे को अपना फोटो चाहिए, क्योंकि पिछले पांच बार से मैं इस चीज़ को क्रैक कर पा रहा हूँ, तो यार आप भी आराम से कर ही सकते हो क्रैक, ठीक है। लिख दिया? चलिए देखिए ये वो ट्रेनिंग्स हैं जो कि शायद मार्केट में आपको कहीं नहीं मिलेंगी, ये वो माइंडसेट है जो आपको कहीं नहीं मिलेगा। मैं आपको इससे पूरा पूरा रोड मैप दे रहा हूँ कि आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, कितने लोग यहाँ पे ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक टीएलएफ से कोई भी गिफ्ट अचीव ही नहीं किया, चाहे वो टू सी सी गिफ्ट हो, चाहे वो फोर सी सी गिफ्ट हो, चाहे वो फिफ्टीन वीडियोस का हो, चाहे वो थर्टी वीडियोस का हो। मैं आपको वापस एक चीज़ बोल बोल देना चाहता हूँ, कल वापस से हमारे चीज़ें स्टार्ट हो गई हैं। एक फरवरी से लेके अट्ठाईस फरवरी के बीच में चार कॉन्टेस्ट चलने वाले हैं। अगर आप अपने फ्रंट में किसी की टू सीसी कराते हैं आपको एक गिफ्ट मिलेगा। आप अपने फ्रंट में फाइव सीसी का बिजनेस करते हैं तब भी आपको गिफ्ट मिलेगा। आप अपने youtube channel पे फिफ्टीन वीडियोस फुल, शॉर्ट्स नहीं, फुल वीडियोस अपलोड करते हैं तब भी आपको गिफ्ट मिलेगा। और अगर आप अपने youtube channel पे थर्टी प्लस वीडियोस अपलोड करते हैं तब भी आपको गिफ्ट मिलेगा। आपको पता है ना हम चार तरीके के गिफ्ट देते हैं, तो ये चार तरीके के गिफ्ट आप आराम से अचीव कर सकते हो right from first February to twenty eight February, twenty nine February. Twenty nine days हैं आपके पास, पंद्रह वीडियोस अपलोड कर दीजिए तब भी गिफ्ट मिल जाएगा, थर्टी कर दीजिए तब भी गिफ्ट मिल जाएगा, फ्रंट में टू सीसी करिए तब भी मिल जाएगा, फ्रंट में फाइव सीसी कराइए तब भी आपको गिफ्ट मिल जाएगा। ठीक है, मैं चाहता हूँ जितने लोग भी यहाँ पे बैठे हैं अभी सभी के सभी लोग अचीव करिए ना, क्या दिक्कत है इसमें? देखिए जब तक हमारे पास कोई टारगेट नहीं होता ना हम भागते नहीं हैं, या फिर हमारे अंदर से वो मोटिवेशन नहीं आता है। हमने आपके सामने चार टारगेट रख दिए हैं, करिए अचीव। हार्ड नहीं है बिल्कुल भी, अगर आप ट्राई करोगे ना हो जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ मेरी तरफ से बोलना था, मैं आपको बोलना चाह रहा था। अलोंग विद that, इसके साथ साथ विंस ऑफ द वीक हमारे हो गए। अब आप सभी को पता है ना, हमने टीएलएफ ने एक और कॉन्टेस्ट चला रखा है, एक जनवरी से लेके तीस जून के बीच में अगर आप ट्वेंटी फोर सीसी का बिजनेस अगर करते हो so you will get a five star trip from my from our side. सबको पता है ना ये? सबको पता है ना ये कि अगर आप अपने फ्रंट में ट्वेंटी फोर सीसी का बिजनेस करते हो, whether it is joinings, whether it is retailing, जैसा आपको चाहिए, आपके फ्रंट में होनी चाहिए वो चीज़। अगर आपके वो एक्टिव सीसीज अगर आपके काउंट होते हैं और छः महीने के अंदर, मतलब वन एट्टी डेज के अंदर अगर आप ट्वेंटी फोर सीसी का बिजनेस अगर आप कर लेते हैं तो आपको पता है एक लेविशिंग फाइव स्टार ट्रिप जो कि दिल्ली बेस होने वाली है वो आपको हमारी तरफ से मिलने वाली है। सो, अगर मैं इस मंथ की बात करूँ, क्योंकि जनवरी मंथ हमारा बहुत अच्छा गया है, उसकी जो टॉप अचीवर हैं वो हैं स्नेहा, जिन्होंने फ्रंट में अपना शायद ट्वेल्व सीसी का बिजनेस किया है। तो सोचिए ट्वेल्व सीसी का इन, इनका ऑलरेडी हो चुका है, ट्वेंटी फोर माइनस ट्वेल्व, अब ट्वेल्व ही बाकी है, इनकी टिकट फ्री होने वाली है। आप लोग कहाँ हो चेक करिए, कितने सीसी आपने चेक करिए, चेक करिए। ट्वेंटी फोर में से माइनस करना पड़ेगा आपको। मैंने अपने फ्रंट में टेन सीसी किया, मेरे से ज़्यादा इन्होंने सीसी किया है। मेरे को ट्वेंटी फोर माइनस टेन, मेरे को अभी फोर्टीन सीसी चाहिए, इनको ट्वेल्व सीसी चाहिए। सोचिए, ठीक है। तो करिए, अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाइए, अपने शरीर के घोड़े दौड़ाइए, सो दैट आप जल्दी से जल्दी इस अचीवमेंट को क्वालिफाई कर पाएँ और जल्दी से जल्दी अपना जो टिकट है वो फ्री कराइए। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि वहाँ हम बहुत मस्ती करने वाले हैं। सोचिए हम ऑनलाइन इतनी मस्ती करते हैं, ऑफलाइन कैसी मस्ती होने वाली है, उसको सिर्फ इमेजिन करिए। वो इमेजिन करेंगे ना आपको तभी मज़ा आना, एक्साइटमेंट आना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए। अच्छा, कितने लोग यहाँ पे जानना चाहते हैं खुद से कि आप नॉर्मल इंसान हो कि एबनॉर्मल इंसान हो?
कितने लोग यहाँ पे ऐसे हैं कि यार मुझे नहीं पता चलता कि मेरे मैं एक खुराफाती आदमी हूँ क्या नहीं, या फिर मैं खुराफाती इंसान हूँ क्या नहीं, मेरे अंदर मैं एक्टिव हूँ क्या नहीं, मुझे समझ नहीं आता। मैं चाहता हूँ कोई मुझे बता दे यार मैं मैं किस टाइप का इंसान हूँ। जानना चाहते हो कोई? चलिए, तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ एक एक्टिविटी करा के कि आप नॉर्मल कॉमन लोगों में आते हो या फिर आपका दिमाग खुराफाती है। एक्साइटेड है इस चीज़ के लिए? ये भी गेमिफिकेशन एक्सपीरियंस मैं आपको कराने वाला हूँ। मैं आपके सामने पांच क्वेश्चंस बोलूंगा, पांच चीज़ें, पांच एक्टिविटी करने को बोलूंगा। आपको सिर्फ अपने दिमाग में या फिर अपनी डायरी में लिखनी है वो चीज़ें, ठीक है? या तो दिमाग में लिख लो, अगर याद रहती है तो फाइव चीज़ें होंगी, या फिर आप अपनी डायरी में लिख सकते हैं। यहाँ से पता चलेगा कि आप कितने कॉमन कितने अनकॉमन हो आप, यहाँ से समझ में आएगा, ठीक है? यही एक एक्टिविटी है जो कि सब लोग कराते हैं, फिजियोथेरेपिस्ट और साइकेट्रिस्ट यही सब चीज़ें के चीज़ें कराते हैं, जिससे सामने वाले का पता चलता है कि दिमाग का लेवल कितना है। यहाँ समझ में आएगा, ठीक है, कितने कॉमन हो आप, कितना अनकॉमन हो, ठीक है। तो मैं पांच चीज़ बोलने वाला हूँ। आप अपने लेफ्ट साइड की कोई भी तीन उंगलियां उठा लीजिए और याद रखना कि कौन सी तीन उंगलियां उठा रहे हो। लेफ्ट साइड के कोई भी तीन उंगलियां उठा लीजिए, ठीक है। अब जल्दी से अपने दिमाग में कोई एक कलर दोहराइए, कलर, कोई भी एक कलर, कोई भी हो सकता है, लाल, काला, पीला, हरा, नीला, एक कलर जल्दी से, ठीक है। एक से दस के बीच में कोई भी एक डिजिट, कुछ भी हो सकती है, पाँच, छः, सात, आठ, दस, ग्यारह, दस, एक से दस के बीच में कोई भी फटाफट एक डिजिट लिख लीजिए या फिर याद रखिए। कोई भी एक फ्लावर, फूल, कोई भी जल्दी से अपने दिमाग में रखिए, और कोई भी एक फर्नीचर अपने दिमाग में रखिए, कोई भी फर्नीचर, फर्नीचर, ठीक है। पांच चीजें हो गई। अब आपने लोगों ने लिख ली होगी या फिर आपको पता होगा इसमें से क्या चीज। नाइन्टी परसेंट लोगों ने कलर अगर आया है तो लाल सोचा होगा, लाल। नाइन्टी परसेंट लोगों ने एक से दस के बीच में जो मैंने डिजिट बताई है सेवन सोचा होगा, सेवन। नाइन्टी परसेंट लोगों ने अगर फ्लावर की बात आई है तो गुलाब, रोज का सोचा होगा। नाइन्टी परसेंट लोगों ने अगर फर्नीचर की बात करी है तो उनके दिमाग में चेयर आई होगी, चेयर या टेबल में से कोई एक आया होगा, ठीक है। अगर आपने लेफ्ट की तीन उंगलियों में से ये तीन उंगली उठाई है, सॉरी ये तीन उंगली, नाइन्टी परसेंट लोगों ने ये तीन उठाई होंगी। अगर इनमें से सारी की सारी आपके एज इट इज हैं तो सोचिए आप कॉमन कैटेगरी के इंसान हैं। इसके अलावा अगर आप बाहर आ रहे हो तो कंग्रेचुलेशंस, आपके दिमाग में बहुत सारे हटके आइडियाज आते हैं। याद रखना इस बात को। इसमें से जैसे पांच चीजें मैंने बोली, उसमें से तीन भी अगर सेम हो गया तब भी आप कॉमन हो।
लेकिन क्या कोई यहाँ पे एक भी इंसान ऐसा है इसके पांचों के पांचों कोई मिला ही नहीं, पांचों ही डिफरेंट सोचा उसने?
मेरा चार डिफरेंट है, बस एक मिल गया और चार डिफरेंट है।
एक भी नहीं मिला सर।
मेरे तो पांचों ही अलग थे।
एक क्या मिला आपका?
एक फिंगर्स, वो फिंगर्स का मिल गया।
मेरा बस एक मिला।
मेरे चार डिफरेंट है।
ओके, तो देखिए जिनके भी जिनके भी तीन या चार डिफरेंट,
मेरा चार डिफरेंट है।
सारे अलग है।
कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका एक ग्रीन माइंड है। ग्रीन माइंड मतलब, ग्रीन माइंड मतलब क्या होता है, आपके पास बहुत अच्छे आइडियाज आते हैं, वेदर आप उसको इम्प्लीमेंट कर पाते हो नहीं कर पाते हो वो सेकेंडरी है, बट यहाँ पे एक चीज़ देखी जाती है कि आप अनकॉमन नहीं हो, आपके दिमाग में अच्छे आइडियाज आते हैं। तो जिनको भी समझ में आ गया आंसर, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अगर आपके ये इन चीज़ से आपको समझ में आ गया आप नॉर्मल नहीं हो तो कॉन्ग्रेचुलेशंस। अगर आइडियाज़ आते हैं तो इनके, इनको इम्प्लीमेंट भी करिए, क्योंकि जब तक आइडियाज़ इंप्लीमेंट नहीं होंगे कोई रिजल्ट नहीं आने वाला। ठीक है, एक जब मैं जॉब करता था ना, तो चलो कुछ मोटिवेशन की बातें कर लेते हैं। जब मैं जॉब करता था ना तो एक इंसान मेरे सामने आए थे जो कि हमारी कंपनी के प्लांट हेड थे। तो उन्हों-, उन्होंने एक बहुत अच्छी बात बोली थी मेरे सामने, जो कि मुझे बहुत अच्छी लगती है वो बात, और मैं हमेशा उस चीज़ को इम्प्लीमेंट करता हूँ कि यार अगर किसी चीज़ को आपको सही तरीके से करना है ना, किसी भी काम को, चाहे वो कोई भी काम हो दुनिया का, अगर आपको किसी भी काम को सही तरीके से करना है ना, आपको अपने हैंड्स डर्टी करने पड़ेंगे उसमें। दैट मीन्स अगर एक नदी जा रही है, आपको उसकी गहराई नापनी है तो आपको उतरना ही पड़ेगा, कोई चारा नहीं है। आप डंडा घुसा के देख सकते हो, किसी से बोल सकते हो, कोई डाइवर की भाई जाओ डूब के मुझे बता दे कितना, वो बता देगा आपको पाँच फुट, बट अगर एग्जैक्टली आपको एक्सपीरियंस करनी है वो चाहिए तो आपको उसमें उतरना पड़ेगा। तो इस प्रिंसिपल को मैंने अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट किया। मैं कोई भी चीज़ जब भी कोई डिसीजन लेता हूँ ना, मैं कभी किसी से नहीं पूछता हूँ। कुछ भी किसी कोई काम करना है, वीडियो एडिटिंग, मैं किसी से नहीं सीखूँ, मैं किसी से नहीं बोलूँगा कि यार मुझे करना है मुझे करना नहीं, मैं खुद घुस जाऊँगा उसमें, क्योंकि मुझे पता है अगर मुझे उस चीज़ को राइट करना है, उस चीज़ में परफेक्शन चाहिए मेरे को, तो मुझे उस चीज़ के अंदर घुसना पड़ेगा। तो मेरे ये लाइफ के कुछ प्रिंसिपल्स हैं जो कि मैं अभी आगे आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, दूसरी चीज़, एक बहुत अच्छे लीडर से मिला था मैं एक बार, तो उन्होंने मुझे एक बहुत अच्छी बात बोली थी, यार देखो दो तरह के लोग होते हैं, एक होते हैं नॉन लीडर, एक होते हैं लीडर। मैं कहा लीडर और नॉन लीडर में डिफरेंस क्या होता है? देखिए एक लीडर ना हमेशा कॉइन के दोनों फेजेस देखता है, what is right and what is wrong. But एक जो नॉन लीडर इंसान होता है ना, किसी ने कुछ कह दिया यार ये सही नहीं है, उसके दिमाग में सीधा इसने सही नहीं बोल दिया तो ये सही नहीं ही होगा। तो इन दोनों में से भी आप चेक करिए कि आपके अंदर वो लीडरशिप क्वालिटी है कि नहीं, कि क्या आप किसी भी काम के पॉजिटिव नेगेटिव दोनों एस्पेक्ट देखते हो या फिर पॉजिटिव ही देख रहे हो या नेगेटिव ही देख रहे हो। एक लीडर दोनों देखेगा, पॉजिटिव भी नेगेटिव भी। तो ये मेरे कुछ लाइफ चीज़ें हैं जो कि मैं आपको बताना चाह रहा था। एक बहुत अच्छी बात मुझे लगती है, मोटिवेशन वर्सेस डिसिप्लिन। बहुत लोगों को मोटिवेशन पसंद होता है, बहुत लोगों को डिसिप्लिन पसंद होता है, बट मैं आपको बता रहा हूँ इन दोनों चीज़ों की हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस कैसे है? देखिए लोग कहते हैं ना, कुछ लोग कहते हैं हम तो डिसिप्लिन बनेंगे, हमें मोटिवेशन की ज़रूरत ही नहीं है। झूठ बोलते हैं लोग। मोटिवेशन की ज़रूरत सबको है। मोटिवेशन आपकी लाइफ में स्पार्क ला के देगा। अगर मोटिवेशन नहीं है ना तो आप उठोगे नहीं।
और जब तक तो उठोगे नहीं काम नहीं होगा, ये भी फैक्ट है। तो आप अपनी लाइफ में हमेशा रेशो रखिए, मोटिवेशन भी आपको चाहिए चाहिए, डिसिप्लिन भी आपको चाहिए। देखिए डिसिप्लिन अगर आपको आपको लंबा काम करना है तो आपको डिसिप्लिन में रहना पड़ेगा, मतलब डेली उस काम को करना पड़ेगा। बट उस काम को करने के लिए वो जो करेज चाहिए वो मोटिवेशन देता है। तो हमेशा कभी भी इस चीज़ पे आ, हमेशा याद रखना कि मोटिवेशन भी फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, डिसिप्लिन भी फिफ्टी परसेंट होना ही चाहिए। बिल्कुल ये मत समझिए कि अरे मुझे मोटिवेशन की जरूरत नहीं है, ऐसा दुनिया में कोई इंसान नहीं है इसको मोटिवेशन की जरूरत नहीं है। स्पार्क सबको चाहिए, स्पार्क सबको चाहिए। माचिस को भी एक बार चाहिए, वो जल के फिर सबको जले जला देगी, लेकिन स्टार्टिंग में उसको भी चाहिए ना। मोटिवेशन हम सबको चाहिए, इस चीज़ से हमेशा हमेशा याद रखना, ठीक है। लाइफ में एक बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने ये भी सीखी है कि अपने डिसीजन ना खुद लो। देखो इंडिया में एक बहुत एक अमेजिंग कल्चर है, जो कि इंडिया में लगता है लोगों को अमेजिंग कल्चर है, बट बाहर लोग ऐसे डिसीजन बिल्कुल नहीं लेते हैं। यहाँ पे क्या होता है, लोग चार लोगों की राय लेके कोई डिसीजन लेते हैं। यार तू इस बारे में क्या सोचता है, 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 फिर मैं क्या इस बारे में सोचता हूँ, तब जाके बंदा कोई डिसीजन लेता है। यकीन मानना इससे वाहियात दुनिया में कोई चीज़ नहीं है। अगर आप अपने डिसीजंस किसी और के थ्रू लगवा रहे हो, सही बता रहा हूँ, if you want top notch results, मतलब उस लेवल के रिजल्ट चाहिए आपको जिस लेवल के रिजल्ट आप चाहते हो लाइफ में, तो आप अपने डिसीजंस खुद लेना स्टार्ट करो। सॉलिड डिसीजन मेकर बनो। पेरेंट्स से भी पूछने की जरूरत नहीं है, स्पाउस से पूछने की जरूरत नहीं है। अगर आप सच में पूछ रहे हो ना पेरेंट्स से, सच में पूछ रहे हो अपने हस्बैंड वाइफ से, आप फिर हल्के आदमी हो। अगर आपको सच में एक सॉलिड पर्सन बनना है तो आप अपने डिसीजंस खुद लेना स्टार्ट करिए। एटलीस्ट रिगार्डिंग किस टाइप का बिजनेस आपको करना है, किस टाइप की जॉब आपको करनी है, किस टाइप का काम करना है, कैसे काम करना है, कैसे लाइफस्टाइल में रहना है, ये तो सब आपका होना चाहिए ना, ठीक है। तो सॉलिड माइंडसेट वाले इंसान बन जाओ। सॉलिड माइंडसेट जिस जिस दिन आ जाएगा आपको, मैं सीरियसली बता रहा हूँ, लाइफ चेंज होती है जिस जब आप खुद पे अपना कॉन्फिडेंस, खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस लाके खुद डिसीजन लेना स्टार्ट कर देते हो। इंडिया में सबसे बेकार कल्चर यही है। क्या होता है इंडिया में, मेरे साथ भी क्या होता है 2019 से पहले मेरे पास दिमाग में कोई आइडिया आया और बिजनेस आइडिया आया, मैंने पापा को बोला पापा यार दो लाख रुपए लगेंगे और डिस्पोजल मेकिंग का बिजनेस स्टार्ट कर लेते हैं। और मैं पूरी रात भर सोच रहा हूँ पहले तो वाह ऐसे कर लूंगा वैसे कर लूंगा ये हो जाएगा, पूरा माइंड सेट है, अरे I am very excited. मैंने पापा को बताया पापा यार दो लाख रुपए में करने का ये कर लेंगे। पापा कहते हैं अरे क्या फ़ायदा है इस बिजनेस में, कौन दोने पत्तल बेचेगा, कुछ बड़ा सोच। अब मैं सोच रहा हूँ यार पापा कहते हैं दोने पत्तल में कुछ होगा नहीं यार, छोड़ो यार बिजनेस बेकार ही होगा। मतलब पापा ने क्या सोचा, पापा के उसमें करके सोच के मैंने बिजनेस आइडिया फ्लॉप कर दिया अपना। तो यहाँ पे बुद्धू कौन हुआ, मैं, क्योंकि रात भर तो मैं उस बारे में सोच रहा हूँ।
तो वहां से मैंने एक चीज़ सीखी थी लाइफ में, सॉलिड डिसीजन मेकर बनो खुद। मैं करूंगा बस, फेल होऊंगा तो मैं होऊंगा, पास होऊंगा तो मैं होऊंगा। मैं सही बता रहा हूँ, जब आप पास हो जाओगे ना इस चीज़ में, हर कोई आपसे रिश्ते बनाने स्टार्ट कर देगा। जब मैंने इस forever living products business को स्टार्ट किया था, मेरे रिलेटिव्स ऐसे भाग रहे थे मेरे से जैसे मैंने पता नहीं क्या ही कर दिया हो, मैं किसी का कत्ल कराया हूँ, किसी को मर्डर कराया हूँ। जैसे मैं फ़ोन नहीं उठाते मेरा, मेरे को मैसेज रिप्लाई नहीं करते, अरे शुभम तो पता नहीं किस काम में लग गया है, बिजनेस अपनी अच्छी खासी जॉब छोड़ के पता नहीं। सच में लोग मेरे को ऐसा समझते हैं जैसे मैं मर्डर कराया हूँ किसी का। कोई बात नहीं, डिसीजन किसका था? शुभम का। करके दिखाया वो चीज़। आज वो कहता है हाँ हाँ अच्छा फॉरएवर, अरे मेरा भाई है Shubham ruhela, फॉरएवर में नाम लिख देना, मेरा भाई है वो। अब भाई बन रहा है वो, अब मैं भाई बन गया लोगों का। डिसीजन की बात है, डिसीजन मैंने लिया था लोगों की बात सुन के। इवन मेरे रिलेटिव्स ने तो ये तक बोला मेरी मम्मी को पापा को फोन करके, शुभम को रोक लो, ये कुछ काम बेकार होते हैं सारे काम, फालतू के काम है, नौकरी वैसी छोड़ चुका है, कोई फायदा नहीं है, देखो उस, उसको हम बोलेंगे तो उसको बुरा लगेगा। तो मेरे पेरेंट्स को बोलते थे, मेरे पेरेंट्स को बुरा लगता था, यार वो ऐसे कह रहा है, वो ऐसे कह रहा है। तो ये सारी चीज़ें सोच के अगर मेरा डिसीजन हल्का होता तो मैं छोड़ सकता था उस चीज़ को, ठीक है यार इतने रिलेटिव्स कह रहे हैं कोई गलती होगा छोड़ देते हैं। बट एक सॉलिड डिसीजन, आज एक दो साल पुराना तीन साल पुराना लिया गया डिसीजन आज मैंने को इतने सारे लोगों के सामने बोलने का मौका दे रहा है। सोचिए, एक सॉलिड डिसीजन लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे मैं हर बार बोलता हूँ, हर चीज़ एक हैबिट है। पैसा कमाना भी एक हैबिट है, पैसा नहीं कमाना भी एक हैबिट है, किसी से अच्छे से बात करना भी एक हैबिट है, किसी से अच्छे से बात नहीं करना भी एक हैबिट है, खुद को बेटर करना भी एक हैबिट है, खुद को बेटर नहीं करना भी एक हैबिट है। हर चीज एक हैबिट है और हर हैबिट बदली जा सकती है। ये मैंने सच में अपनी लाइफ से सीखा है। आज आप, जैसे मैंने आपको इतने सारे चीज़ें बता दी कि आप चार तरीके से इंसेंटिव्स कमा सकते हो यहाँ पे, और अगले अट्ठाईस दिन में आप ये इतने करके कर सकते हो, ट्वेंटी फोर सीसी में आप हमारे साथ आ सकते हो। तो मुझे पता है यहाँ पे कुछ चैंपियंस बैठे हैं, वो इस चीज़ को करके ही मानेंगे क्योंकि उनकी हैबिट है जीतना। बट कुछ नॉन चैंपियंस ऐसे भी बैठे हैं यहाँ पे, मुझे पता है वो बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि नहीं कमाना नहीं करना उनकी एक हैबिट है। तो हैबिट अगर बना ही रहे हो तो अच्छी बनाओ, जिससे आप अच्छी जगह पहुंच जाओगे। ठीक है, एक बार धीरू अंबाई धीरू भाई अंबानी जो है हमारे, ठीक है, उनसे किसी ने पूछा कि यार उनकी ना एक बार सैलरी ढाई सौ रुपये थी स्टार्टिंग में, और जैसे उनको ढाई सौ रुपये मिली तो उनके मतलब जिस फैक्ट्री में काम करे थे उसके सामने एक बहुत अच्छा होटल था, वहाँ पे ढाई सौ रुपये की चाय मिलती थी। तो वो बंदा ढाई सौ रुपये की चाय पीने गया। सोचिए, ये देखो माइंडसेट है बस। तीस दिन रगड़ रहा है बंदा, लेबर का काम कर रहा है, ढाई सौ रुपये मिले महीने भर के, और उसका माइंड क्या चल रहा है, सामने एक होटल है, वहाँ पे चाय ढाई सौ रुपये की मिलती है, मैं वो पी के आऊंगा। क्यों कर रहा है वो?
यहाँ पे एक इंडियन घबराया हुआ इंडियन क्या होगा, अरे भैया ढाई सौ रुपये आ गए, फटाफट फटाफट ये कर देता हूँ वो कर देता हूँ, बीस रुपये बचा लेता हूँ, तीस रुपये उनको देने हैं, ये करना है वो करना है, ये सब चीज़ देखता है। बट उसने क्या सोचा, ढाई सौ रुपये की चाय पी के आते हैं। क्यों पूछा गया उससे, भाई तूने ऐसा बड़ा रिस्क क्यों लिया? क्योंकि लाइफ में जो बड़ा करते हैं ना वो बड़ा रिस्क लेते हैं। अब वो क्या करने गया था, वो एक्सपीरियंस लेने गया था। क्या कि यार मैं सिर्फ ये देखना चाह रहा था कि ढाई सौ रुपये की चाय कैसी, मुझे उससे मतलब नहीं था, लेकिन ढाई सौ रुपये की चाय जो पी रहा है उस बंदे का थॉट प्रोसेस क्या है, वो कैसे बैठते हैं, कैसे बात करते हैं, क्या बात करते हैं, सिर्फ ये देखने के लिए उस बंदे ने अपनी एक महीने की पूरी दिहाड़ी एक चाय में दिवा दी। उससे उनसे पूछा कि उस चाय का टेस्ट कैसा था, मैंने कहा चाय का टेस्ट मुझे पता ही नहीं है, क्योंकि एक्चुअल में चाय तो पीने गया नहीं था, मैं तो उस माहौल को एंजॉय करने गया था कि वो बड़े लोग जो होते हैं वो क्या सोचते हैं, कैसे सोचते हैं। तो हमेशा सोचिए ऊपर का, नीचे का सोचोगे तो नीचे ही रह जाओगे। हमेशा अपने आउट ऑफ द बॉक्स सोचिए। बहुत लोग मुझे, मैंने देखा है, डर जाते हैं। क्यों डर रहे हो, किससे डर रहे हो? अकेले आए थे अकेले जाना है, सीरियसली बता रहा हूँ मैं, डरना क्या है, किससे डर रहे हो? आप अपने डिसीजंस बहुत सॉलिड रखिए। आप ये बिजनेस आपने स्टार्ट किया है ना, आपकी आईडी पे आपका नाम लिखा है ना, ये आपका एक, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उस आईडी के आगे मैनेजर लिखा होना चाहिए, उस आईडी के आगे सीनियर मैनेजर लिखा होना चाहिए, उस आईडी के आगे कुछ अचीवमेंट लिखी होनी चाहिए। एएस से स्टार्ट किया तो एएस पे मत मर जाना, बता रहा हूँ मैं आपको, लूजर कहलाओगे मार्केट में, सीधी सीधी बात बोल रहा हूँ मैं, इससे सीधा कोई नहीं बोल सकता, ठीक है। तो विजन्स अपने हाई रखिए, तभी आप आगे की सारी चीजें कर पाओगे। समझ में आ रही है बात? विजन जब तक हाई नहीं होंगे ना आपके लाइफ में कुछ नहीं है, मैं बता रहा हूँ। विजन जिस बंदे के हाई, आप, आप सिर्फ स्टोरी सुनिए, जोमेटो, स्विगी, ये जो नए नए लेंस कार्ट, फ्लिपकार्ट, क्या आपने, आपने इनकी कभी स्टोरी सुनी है? मुझे बड़ा मजा आता है इनकी स्टोरी सुनने में। ये लाइफ में ऐसे ऐसे रिस्क लेते हैं कॉमन इंसान सोच भी नहीं सकता, क्योंकि जो सोच नहीं रहा वो उनका आके एम्प्लॉय बन रहा है। ये सोच रहे हैं इसलिए आज कंपनी के मालिक बन के बैठे हैं। यकीन मानना है इस बात को, सिर्फ यही इतना सा डिफरेंस है, पूरा का पूरा डिफरेंस माइंडसेट का है। द काइंड ऑफ माइंडसेट आप अपने लिए लगा रहे हो। मैं कह रहा हूँ पेरेंट्स के लिए मत करो, किसी के लिए मत करो, खुद के लिए तो कुछ करो। मैंने भी Instagram पे रील डाली है कि I will make myself proud, मैंने डाला है वहां पे कि मुझे अपने आप को प्राउड फील कराने में प्राउड फील होता है। तो आप भी सोचिए ना, इसलिए मैं, इसलिए थर्टी फर्स्ट को हम कर रहे हैं, क्योंकि इसलिए मैंने पूरा पहले चेक कराया आपको कि एक जनवरी में क्या था, थर्टी फर्स्ट में अभी आप क्या हो, अभी क्या करने वाले हो। पूरे ट्वेंटी एट डेज पड़े हैं, हम हिला सकते हैं।
पूरा सिस्टम हिला सकते हैं, हमें पता है, पूरा सिस्टम रेडी है, खूब सारे सीसीज निकाल सकते हैं। थर्ड, हम तीस मतलब जो जनवरी मंथ गया हमारा बहुत अच्छा गया, सभी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, सबको काम करना आ भी रहा है धीरे धीरे। मैं देख रहा हूँ खूब सारी वीडियोस आप लोग बना रहे हो, शूट कर रहे हो, अच्छी अच्छी वीडियोस बना रहे हो, मैं देख रहा हूँ, मैं सबका काम देख रहा हूँ ऊपर से, हम सबका काम देख रहे हैं। Everybody is doing great. CCs पे सीसीज निकल रहे हैं, प्रोडक्ट पे प्रोडक्ट रिटेल हो रहे हैं, लोग खुश हैं, तनाव वाला माहौल बिल्कुल नहीं है, टेंशन वाला माहौल बिल्कुल नहीं है। और यही हम चाहते हैं TLF Creators में, यहाँ पे सब हंसते खेलते कमाएं, एक दूसरे से सीख के कमाएं, जो कि आप लोग कर रहे हो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। सो, जिस स्पीड से हमने तीस, अ, इकतीस दिन काम किया है जनवरी के, मैं चाहता हूँ अगले अट्ठाईस उनतीस दिन भी हम ऐसे ही काम करें और, और अच्छे सीसीज, और अच्छा बिजनेस, और अच्छा कंटेंट, और अच्छे बिजनेस आइडियाज़ के साथ अच्छी अच्छी वीडियोस बना के जो हमारे चार इंसेंटिव्स आप उनको भी लीजिए, अलॉन्ग विद दैट 24 सीसी अगर आपको कंप्लीट कर सकते हो आप कंप्लीट कीजिए, ठीक है। सो, मेरी तरफ से यही था। अगर अभी आपको किसी को कुछ क्वेश्चन आंसर पूछने हैं, क्योंकि बड़ा मुश्किल हो जाता है आप इंडिविजुअली मेरे से पूछते हैं, अभी आपको किसी को भी कुछ क्वेश्चंस पूछने हैं तो आप हैंड रेज करेंगे and after that I will answer each and every of one of you. जितने लोग भी अभी यहाँ पे बैठे हैं, कितने लोग बैठे हैं देखिए, सब लोग ने भी एक एक क्वेश्चन कर लिया तो रात का एक बज जाएगा, but still I am here. आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन अगर आपको पूछना है तो आप मेरे से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। That's all from this video, bye bye, take care.